Hello hi friends, welcome to my channel. मैं हूं डॉक्टर पूनम और मैं आज आपको बताने वाली हूं कि अगर आपने ट्वेल्थ बायोलॉजी से पास आउट किया है तो आप कौन से और कोर्सेस हैं जो कर सकते हैं। अगर आप मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो ज़्यादा देर नहीं करते हुए चलिए शुरू करते हैं। मुझसे बहुत सारे स्टूडेंट ने पूछा कि मैम हमें ट्वेल्थ के बाद क्या करना चाहिए। पेरेंट्स ने भी पूछा, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो बना दिया जाए जिससे काफ़ी लोगों को हेल्प मिल सकता है। तो मैं आपको पहले एडवाइस दूंगी एक कि कोई भी कोर्स ख़राब नहीं होता है, ये डिपेंड करता है कि आपको किस में इंटरेस्ट है, यानी आप किस फील्ड में जाना चाहते हैं, मेडिकल फील्ड में या टीचिंग फील्ड में या बिजनेस में। आपको ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा कोर्स करना है। ऐसा नहीं कि मैंने बता दिया ये कोर्स अच्छा है, ये कोर्स अच्छा है तो आप इसमें ही जाना अच्छा आपको लगेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको जिस फील्ड में इंटरेस्ट है आप उसमें ही जाइए, ये आपके इंटरेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले है B.Sc. B.Sc का फुल फॉर्म है बैचलर ऑफ साइंस। ये तीन साल का कोर्स होता है। इसमें आपको एडमिशन मेरिट बेस पे भी मिल सकता है और एंट्रेंस एग्ज़ाम के ऊपर भी मिल सकता है। ये डिपेंड करता है कि आप कौन से कॉलेज से पढ़ रहे हो, कौन से इंस्टीट्यूट से पढ़ रहे हो या कौन से यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हो, ये उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपको कैसे एडमिशन देती है। तो आप इस तरीके से डायरेक्ट भी जा सकते हो, मेरिट बेस पे भी जा सकते हो और एंट्रेंस एग्ज़ाम देने के बाद भी जा सकते हो। इसके बाद B.Sc के बाद अगर आपको और आगे पढ़ना है तो आप जो सिविल एग्ज़ाम्स होते हैं जैसे आईएएस, पीसीएस, ये भी आप इसकी भी तैयारी कर सकते हो, इसके भी एग्ज़ाम आप दे सकते हो। इसके बाद आप B.Sc के बाद आप एमएससी कर सकते हो, यानी मास्टर ऑफ साइंस, ये भी आप कर सकते हो। इसे करने के बाद आपको as a lecturer, as a teacher, as a professor job मिल सकता है। इसके बाद भी अगर आप पढ़ना चाहते हो तो आप पीएचडी कर सकते हो। तो ये था पहला कोर्स जो आप बहुत ही इजीली बारहवीं पास करने के बाद अगर आप बायोलॉजी से हो तो कर सकते हो। B.Sc में और भी बहुत सारे कोर्सेस हैं जैसे कि B.Sc फैशन डिजाइनर और B.Sc एनिमेशन। B.Sc में आप केमिस्ट्री से भी कर सकते हो, B.Sc आप फिजिक्स से भी कर सकते हो, B.Sc आप बायोलॉजी से भी कर सकते हो और आप प्राइवेट जॉब भी कर सकते हो, गवर्नमेंट जॉब भी कर सकते हो। ये था B.Sc के बारे में इंफॉर्मेशन जो आप कर सकते हो आफ्टर ट्वेल्थ अगर आपने बायोलॉजी किया है तो। इसके बाद नेक्स्ट है D.Pharma. D.Pharma यानी डिप्लोमा इन फार्मेसी। आप ये भी बहुत अच्छा कोर्स है, ये दो साल का कोर्स होता है और इसमें आपको डायरेक्ट एडमिशन मिल सकता है और मेरिट बेस पे भी एडमिशन मिल सकता है। और कुछ कॉलेज के रूल्स होते हैं, जैसे कि वो एंट्रेंस एग्ज़ाम लेते हैं, उसके ऊपर भी मतलब एडमिशन देते हैं। तो आप इस तरीके से एडमिशन ले सकते हो और ये दो साल का कोर्स होता है और बहुत ही अच्छा ये कोर्स है। इसमें आपको फार्मास्यूटिकल कंपनी में जॉब्स मिल सकते हैं एज ए एम आर और इसके बाद आप अपना खुद का सेल्फ हो ये मेडिकल शॉप भी ओपन कर सकते हो। और और इसमें आपको रेलवे हॉस्पिटल में जॉब भी मिल सकता है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आपको जॉब मिल सकता है और आपको प्राइवेट हॉस्पिटल में भी जॉब मिल सकता है। और आप अपना, मैंने बताया कि आप अपना सेल्फ का मेडिकल स्टोर भी ओपन कर सकते हैं। तो ये था D.Pharma के बारे में जो मैंने अभी आपको बताया। अब नेक्स्ट बात करते हैं बी Pharma. बी Pharma यानी बैचलर ऑफ फार्मेसी। ये भी कोर्स बहुत ही अच्छा है, ये चार साल का कोर्स है और बहुत ही अच्छा है। अगर आपके पास टाइम है तो ये कोर्स भी आप बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया ये चार साल का कोर्स है। इसमें भी एडमिशन डायरेक्ट एडमिशन होता है और मेरिट बेस पे भी एडमिशन होता है और एंट्रेंस एग्ज़ाम देने के बाद भी एडमिशन होता है। ये डिपेंड करता है कि आप कौन से कॉलेज में हैं। इसमें आप क्या कर सकते हैं, आप इसमें ड्रग इंस्पेक्टर बन सकते हैं, आप किसी फार्मास्यूटिकल कंपनी में जॉब कर सकते हैं, आप अपना खुद का बिजनेस खोल सकते हैं, आप अपना खुद का मेडिकल स्टोर खोल सकते हैं, आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जॉब मिल सकता है, प्राइवेट हॉस्पिटल में भी जॉब मिल सकता है। तो ये था बी Pharma के बारे में जो मैंने आपको बताया। अब नेक्स्ट चलते हैं DMLT. DMLT का फुल फॉर्म होता है diploma in medical technology, lab technology. तो आप इसमें ये दो साल का कोर्स होता है DMLT, आप इसे भी कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा कोर्स है, पैरामेडिकल कोर्स है, आप इसे कर सकते हैं। इसमें भी डायरेक्ट एडमिशन होता है, मेरिट बेस पे एडमिशन होता है और कुछ कॉलेज होते हैं जो अपना खुद के कॉलेज का एंट्रेंस एग्ज़ाम लेते हैं फिर एडमिशन देते हैं। इस तरीके से भी आप DMLT कर सकते हैं। ये भी दो साल का कोर्स है और बहुत ही इजी कोर्स है, आप आसानी से कर सकते हैं। इसको करने के बाद आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में मतलब as a lab technician job मिलेगा और प्राइवेट हॉस्पिटल में भी आपको as a lab technician job मिल सकता है। या तो आप अपना खुद का पैथोलॉजी सेंटर खोल सकते हैं, लैब खोल सकते हैं। तो ये था DMLT के बारे में।
तो अब हम बात करेंगे BMLT के बारे में, यानी bachelor of medical laboratory technologies. ये कोर्स जो होता है तीन साल का होता है। ये भी बहुत अच्छा कोर्स है, आप ट्वेल्थ के बाद कर सकते हैं। ये भी पैरामेडिकल कोर्स में आता है और ये बहुत ही अच्छा कोर्स है। और इसे ये करने के बाद आपको एज ए डिग्री कंफर्म किया जाता है और इसे करने के बाद इसे भी मतलब डायरेक्ट एडमिशन हो सकता है, मेरिट बेस पे भी एडमिशन हो सकता है। और कुछ कॉलेज होते हैं जो एंट्रेंस एग्ज़ाम अपना कॉलेज का ऑर्गेनाइजेशन करते हैं, उससे भी आप क्रॉस करके एडमिशन ले सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आप कौन से कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं, कौन से इंस्टीट्यूट में एडमिशन ले रहे हैं। तो ये जैसे कि मैंने बताया तीन साल का कोर्स है, तो इसमें भी आप प्राइवेट जॉब कर सकते हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल में यानी जॉब कर सकते हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जॉब कर सकते हैं। और उसके बाद आप अपना खुद का लैब यानी लैबोरेटरी भी खोल सकते हैं, पैथोलॉजी सेंटर भी ओपन कर सकते हैं। तो ये था BMLT के बारे में। तो अब हम बात करेंगे GNM के बारे में, जो मुझसे बहुत सारे लोगों ने पूछा है GNM और NM के बारे में, D.Pharma के बारे में। तो मैं ये सब क्लियर कर देना चाहती हूँ। तो अब हम बात करेंगे GNM के बारे में, जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी। तो इस कोर्स के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ। ये कोर्स जो होता है तीन साल और छः महीने का होता है। तीन साल जो होता है वो थेरिकल थेरेटिकल पार्ट होता है और छः छः महीना जो होता है वो इंटर्नशिप होता है। तो यानी ये पूरा तीन साल छः महीने का कोर्स है। इसमें क्या होता है, एज लिमिट किया गया है। जैसे कि आप अगर सत्रह से पैंतीस साल के बीच में हैं तो ही ये कोर्स आप कर सकते हैं। अगर आप सत्रह साल के नीचे हैं तो आप ये कोर्स नहीं कर सकते हैं। अगर आप पैंतीस साल के ऊपर हैं तो भी आप ये कोर्स नहीं कर सकते हैं। तो ये भी कोर्स बहुत अच्छा है, अगर आपको ट्वेल्थ के बाद करना है तो ये भी कोर्स बहुत अच्छा है। इसमें भी आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जॉब मिल सकता है, प्राइवेट हॉस्पिटल में जॉब मिल सकता है और आप अपना करियर इसमें भी बहुत अच्छा आगे बना सकते हैं। GNM में आप डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। इसमें भी मेरिट बेस पे भी एग्ज़ाम होता है और एंट्रेंस एग्ज़ाम भी लेते हैं कुछ कॉलेजेस और डायरेक्ट भी एडमिशन देते हैं। तो आप इस तरीके से एडमिशन ले सकते हैं। अब नेक्स्ट बात करेंगे हम एनएम के बारे में, यानी ऑक्सिलरी नर्सिंग एंड मिडवाइफरी। ये जो होता है कोर्स दो साल का होता है और इसमें भी एज लिमिट किया गया है, जैसे कि सेवेंटी टू थर्टी फाइव यानी सत्रह से पैंतीस साल के बीच में ही आप ये कोर्स कर सकते हैं। अगर आप सत्रह साल के नीचे हैं तो आप एनएम नहीं कर सकते हैं। अगर आप पैंतीस साल के ऊपर हैं तो भी आप एनएम का कोर्स नहीं कर सकते हैं। तो इसमें भी गवर्नमेंट जॉब मिल सकते हैं और प्राइवेट जॉब यानी हॉस्पिटल में मिल सकते हैं। तो ये भी कोर्स अच्छा है, दो साल का है, आप कर सकते हैं और बहुत ही ईजिली ये कोर्स हो भी जाता है।
तो अभी हम नेक्स्ट बात करेंगे B.Sc Nursing के बारे में, यानी B.Sc Nursing. B.Sc Nursing का फुल फॉर्म है bachelor of science in nursing. तो आप इस कोर्स को भी कर सकते हैं। ये चार साल का कोर्स होता है। इसे आप नीट का एग्ज़ाम देकर यानी क्रॉस कर कर आप ये कोर्स कर सकते हैं। ये भी बहुत इजी होता है और आफ्टर ट्वेल्थ के बाद ही किया जाता है। इसमें भी आपको गवर्नमेंट जॉब में हॉस्पिटल मिल सकता है और प्राइवेट जॉब में भी हॉस्पिटल एज ए नर्स के लिए मिल सकता है। अगर आप नर्सिंग लाइन में जाना चाहते हैं, लोगों की सेवा करना चाहते हैं, तो आप ये नर्सिंग का जॉब अच्छे से कर सकते हैं। तो इसमें भी आप अपना करियर बहुत ही अच्छा बना सकते हैं। तो नेक्स्ट बात करेंगे BPT यानी बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी। ये भी कोर्स बहुत ही अच्छा है। ये साढ़े चार साल का कोर्स होता है, यानी चार साल छः महीने का कोर्स होता है ये। इसे भी आप कर सकते हैं। इसमें इजीली हॉस्पिटल में जॉब वगैरह मिल जाता है और इसमें भी आपको डायरेक्ट एडमिशन लिया जाता है और मेरिट बेस पे एडमिशन लिया जाता है और एंट्रेंस एग्ज़ाम के ऊपर भी एडमिशन लिया जाता है। तो ये डिपेंड करता है कि आपको किस कॉलेज में जाना है, किस इंस्टीट्यूशन में जाना है, ये उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये भी कोर्स बहुत इजी है। इसको, इसमें आप हॉस्पिटल में जॉब कर सकते हैं, आप अपना खुद का क्लिनिक भी ओपन कर सकते हैं, आप इसमें लोगों की सेवा कर सकते हैं। तो ये था फिजियोथेरेपी का कोर्स जो बहुत ही अच्छा है और साढ़े चार साल का ये भी कोर्स होता है। नेक्स्ट कोर्स के बारे में बात करेंगे BOT यानी बैचलर ऑफ ऑक्यूपेशनल थेरेपी। ये भी कोर्स बहुत अच्छा है, ये भी साढ़े चार साल का कोर्स होता है और इसमें भी डायरेक्ट एडमिशन लिया जाता है, या तो मेरिट बेस पे एडमिशन लिया जाता है या तो एंट्रेंस एग्ज़ाम देने के बाद एडमिशन लिया जाता है। तो ये भी बहुत अच्छा कोर्स है, आप इसे भी कर सकते हैं। इसमें आपको जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है वहाँ पे भी जॉब मिल सकता है, प्राइवेट में भी मिल सकता है। आप एज ए लेक्चरर जॉब कर सकते हैं और आप एनजीओ वगैरह में भी जॉब कर सकते हैं। ओल्ड एज जो होम होते हैं उस जगह पे भी जाके आप जॉब कर सकते हैं। इस तरीके से आप BOT भी कंप्लीट कर सकते हैं। ये भी साढ़े चार साल का कोर्स होता है और ये बहुत ही अच्छा कोर्स है। इसमें भी आप अपना करियर आगे बढ़ा सकते हैं। तो नेक्स्ट बात करते हैं, अगर आपको डॉक्टर लाइन में जाना है, जैसे कि बड़ा कुछ बनना है, तो नेक्स्ट बात करेंगे MBBS के बारे में। तो अब हम बात करेंगे MBBS के बारे में। MBBS का फुल फॉर्म है bachelor of medicine and bachelor of surgery. एक कोर्स साढ़े पाँच साल का होता है और ये बहुत ही अच्छा कोर्स है। अगर आप बायोलॉजी से ट्वेल्थ पास किए हैं तो ये बहुत अच्छा कोर्स है और साढ़े पाँच साल का है और आगे इसके लिए बहुत ही अच्छा स्कोप भी है, आपका करियर भी बहुत ही अच्छा होगा और आपके नाम के आगे एज ए डॉक्टर भी लगेगा। तो ये कोर्स भी बहुत ही अच्छा है, आप कर सकते हैं।
और इसके बाद इसमें आपको नीट का एग्ज़ाम देकर एडमिशन लेना पड़ेगा, यानी आपको नीट का एग्ज़ाम जो है वो क्रॉस करना पड़ेगा। इसके बाद आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। इसके बाद आप अगर और आगे पढ़ना चाहते हैं तो आप एम डी एम एस कर सकते हैं। वो भी तीन साल का कोर्स होता है और वो उसके लिए भी आपका करियर और भी ज़्यादा अच्छा आगे हो जाएगा। तो आप इस तरीके से MBBS भी कर सकते हैं। MBBS करने के बाद आप, आपको एज ए गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जॉब मिलेगा एज ए डॉक्टर, और उसके बाद आप प्राइवेट हॉस्पिटल में भी जॉब कर सकते हैं। आप अपना खुद का क्लिनिक भी ओपन कर सकते हैं। तो ये था MBBS के बारे में, जो साढ़े पाँच साल का कोर्स होता है। आप बहुत ही अच्छे से इसमें आगे अपना करियर बना सकते हैं। तो अभी नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट पे बात करते हैं BDS यानी बैचलर ऑफ डेंटल सर्जरी। ये पाँच साल का कोर्स होता है। ये कोर्स भी बहुत अच्छा है। इसमें आप बहुत ही आगे अपना करियर आगे अच्छा बना सकते हैं। तो BDS बहुत अच्छा कोर्स है। इसे आप नीट का एग्ज़ाम देकर एडमिशन ले सकते हैं। इसमें आप डायरेक्ट भी एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपके पास मनी है यानी पैसे हैं तो आप इसमें डायरेक्ट भी एडमिशन ले सकते हैं। और इसमें नीट का एग्ज़ाम देने के बाद यानी एंट्रेंस एग्ज़ाम देने के बाद भी आप इस कोर्स को कर सकते हैं। ये पाँच साल का कोर्स होता है और ये बहुत ही अच्छा कोर्स है। आप अपना करियर इसमें भी आगे अच्छा बना सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक यानी नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट कोर्स पे आते हैं BHMS यानी इसका फुल फॉर्म है bachelor of Homoeopathic medicine and surgery. ये कोर्स साढ़े पाँच साल का होता है, यानी चार साल थ्योरेटिकल होते हैं और एक साल इंटर्नशिप होता है। साढ़े चार साल जो होता है वो थ्योरेटिकल पार्ट होते हैं और एक साल इंटर्नशिप होता है। तो आप इस कोर्स को भी कर सकते हैं, ये भी कोर्स बहुत ही अच्छा है। और इसे भी आप एंट्रेंस एग्ज़ाम यानी नीट का एग्ज़ाम क्रॉस करके या एंट्रेंस एग्ज़ाम देकर एडमिशन ले सकते हैं। और आप इस कोर्स को करने के लिए डायरेक्ट भी एडमिशन ले सकते हैं और ये कोर्स बहुत ही अच्छा है। इसमें भी आप अपना करियर आगे अच्छा बना सकते हैं। आप इसमें एज ए गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी जॉब कर सकते हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल में भी जॉब कर सकते हैं, आप अपना खुद का क्लिनिक ओपन कर सकते हैं। तो इस तरी इस तरीके से आप BHMS में यानी होम्योपैथिक में आप अपना करियर आगे बढ़ा सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे नेक्स्ट कोर्स के बारे में।
सॉरी मैंने BHMS में एक बात बताना भूल गई। आप BHMS के बाद एमडी भी कर सकते हैं, वो तीन साल का कोर्स होता है। तो अब हम नेक्स्ट कोर्स के बारे में बात करेंगे BMS. BMS यानी bachelor of Ayurvedic medicine and surgery. ये भी साढ़े पाँच साल का कोर्स होता है। ये भी आपके करियर के लिए बहुत ही अच्छा कोर्स है। इसमें भी आपको डायरेक्ट एडमिशन मिल सकता है और आप अगर एंट्रेंस एग्ज़ाम क्रॉस करते हैं, यानी आप नीट का एग्ज़ाम क्रॉस करते हैं, उस बेस पे भी आपको एडमिशन मिल सकता है। तो इसमें भी आप गवर्नमेंट जॉब में हॉस्पिटल कर सकते हैं, प्राइवेट जॉब में हॉस्पिटल खोल सकते हैं, कर सकते हैं और आप अपना खुद का क्लिनिक भी ओपन कर सकते हैं। तो BMS में आप अपना करियर अच्छा बना सकते हैं। अगर आप इसके आगे पढ़ना चाहते हैं तो आप एमडी कर सकते हैं, वो भी तीन साल का कोर्स होता है, वो भी आपके करियर के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। तो अभी नेक्स्ट कोर्स यानी ने, नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, आपको नेक्स्ट कोर्स कौन सा करना है। नेक्स्ट कोर्स है BUMS यानी bachelor of Unani medical and surgery. ये भी कोर्स बहुत ही अच्छा है और ये भी साढ़े पाँच साल का कोर्स होता है और इसमें भी आप अपना करियर बहुत ही अच्छा बना सकते हैं। इसमें भी आपको डायरेक्ट एडमिशन मिल जाएगा या तो आप नीट का एग्ज़ाम या कोई एंट्रेंस एग्ज़ाम जो कॉलेज के हिसाब से होता है आप देकर इसमें भी एडमिशन ले सकते हैं। इसमें भी मेरिट बेस पे भी एडमिशन होता है, तो आप ये भी कोर्स कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा कोर्स है, इन ए फ्यूचर आपके फ्यूचर के लिए बहुत ही अच्छा कोर्स है। तो ये सारे थे कोर्स जो मैंने आपको बताए आपके करियर के लिए, आपके फ्यूचर के लिए। ये सारे कोर्स बहुत ही अच्छे हैं। मैंने इस कोर्स में आपको फ़ी कितना लगेगा ये नहीं बताया है, because ये डिपेंड करता है कि आपको कौन से कॉलेज में आपने एडमिशन लिया है, आपका कौन सा कॉलेज है, कौन से सिटी में है, आपकी कौन सी यूनिवर्सिटी है, आपका कौन सा इंस्टीट्यूशन है, ये सारी चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है। इसलिए मैंने फ़ी के बारे में नहीं बताया है। आप गवर्नमेंट कॉलेज में स्टडी कर रहे हो या प्राइवेट प्राइवेट कॉलेज में स्टडी कर रहे हो, इसके ऊपर भी डिपेंड है, इसलिए मैंने फ़ी के बारे में नहीं बताया है। ये डिपेंड करता है सिटी के ऊपर, कॉलेज के ऊपर, इंस्टीट्यूशन के ऊपर, तो मैंने नहीं बताया है इसके बारे में। और मैंने एक चीज़ और आपको नहीं बताई है कि आपको ये कोर्स करने के बाद, जॉब मिलने के बाद आपको कौन कितनी सैलरी मिलेगी। मैंने इसलिए नहीं बताया कि ये डिपेंड करता है कि आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जॉब कर रहे हो या प्राइवेट हॉस्पिटल में जॉब कर रहे हो या आप अपना खुद का क्लिनिक खोल कर बैठे हो, तो इसलिए मैंने नहीं बताया कि आपको कितनी सैलरी मिलेगी। वो डिपेंड करता है आपके हॉस्पिटल के ऊपर, आपके नॉलेज के ऊपर, आपको कितनी एक्सपीरियंस है कितने साल की, उसके ऊपर भी सैलरी डिपेंड करता है। आप कौन से सिटी में जॉब कर रहे हैं उसके ऊपर भी सैलरी डिपेंड करता है। तो इसलिए मैंने सैलरी के बारे में नहीं बताया है।
ये सारे कोर्सेज़ के नाम मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी, आप वहां से भी जाके कोर्सेज़ के नाम चेक कर सकते हैं। मैं लाइन वाइज लिख दूंगी, आप जाकर वहां से भी चेक कर सकते हैं। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है या कोई कोई चीज़ समझ में नहीं आई हो तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर करूंगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और thanks for watching my video.